किसान नेतर राकेश टिकेट का ब्यान सामने आया है राकेश टिकेट ने कहा कि किसान आंदोलन तत्काल वापिस नहीं होगा संसद में कानून रद होने के बाद ही फैसला होगा किसानों के दूसरे मुद्दो पर बाच्चित जरूरी है किसानों से सरकार बाच्चित भी करें किर्शी कानूनों पर केंदर सरकार ने बड़ा फैसला किया है पीम का तीनों किर्शी कानून वापिस सी लेने का एलान किसान संग्ठनों ने स्वागत किया है कल किसान संग्ठनों की बैठक होगी बैठक में आगे की रणनीती पर फैसला होगा किर्शी कानून वापसी पर कई नेताओं की परतिकिरियां भी सामने आने लगी है तीनों किर्शी कानून की वापसी पर राहूल गांदी ने ट्वीट करते हुए कहा कि देश के अंदाता ने सत्या गरह से एहंकार को जुका दिया है अन्याय के खिलाफ ये जीत मुबारख हो जैहिंद जैहिंद का किसान किर्शी कानून वापसी पर ममता बेनरजी ने ट्वीट करते हुए कहा कि ये किसानों की जीत है इस अंदुलन में हिस्सा लेने वाले हर किसान को बज़ाई परदान मुंतरी नरिंदर मोदी ने तीनो कृशी कानून वापसी लेने के एलान किया है पंजाब के किसानों ने फैसले पर खुशी जताई है कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने पीम मोधी को शुक्रिया कहा तीनो किर्शी कानून वापसी लेने पर धन्यवाद दिया वही नवजो सिंग सिद्धु ने भी फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि केंदर सरकार ने सही फैसला किया है किसानों के सत्या गरह को एतिहासिक जीत मिली है शिव सेना ने भी फैसले को किसानों की जीत बताया दिली के डिप्टी सीम मनीश सी सोधिया ने कहा कि सरकार को यह मांग पहले ही मां लेनी चाहिए थी